Hello friend, welcome to study news. आज हम इस वीडियो में मगध महाजनपद के बारे में जानेंगे, इसके इतिहास के बारे में जानेंगे। So let us start. Magadha प्राचीन भारत के 16 महाजनपदों में से एक था, जो अब प्रेजेंट टाइम में पटना और गया जिले में शामिल है। इसकी राजधानी गिरिव्रज और पाटलिपुत्र थी। मगध के संस्थापक बृहद्रथ थे। मगध प्राचीन काल से ही राजनीतिक, सामाजिक और धार्मिक गतिविधियों का केंद्र रहा है। मगध का इतिहास भारतीय संस्कृति और सभ्यता के विकास का प्रमुख स्तंभ माना गया है। मगध साम्राज्य सबसे शक्तिशाली साम्राज्य था। इसमें चार वंश थे। पहला हर्यक वंश, दूसरा शिशुनाग वंश, तीसरा नंद राजवंश और चौथा मौर्य साम्राज्य। तो हम पहले हर्यक वंश को जानते हैं। हर्यक वंश मगध साम्राज्य का पहला वंश था। इस वंश को pitrhanta vansh के रूप में भी जाना जाता था, क्योंकि इसमें जितने भी लगभग राजा बने उन्होंने पिता की हत्या करके शासन किया था। हर्यक वंश की स्थापना 544 ईसा पूर्व में हुई और इसकी स्थापना bimbisaar ने की थी। bimbisaar ने गिरिव्रज, जिसे राजगृह भी कहते हैं, इसको अपनी राजधानी बनाई थी। bimbisaar ऐसा पहला शासक था जिसने वैवाहिक संबंधों से साम्राज्य का विस्तार किया था। bimbisaar एक कूटनीतिज्ञ और दूरदर्शी शासक था। उसने प्रमुख राजवंशों में वैवाहिक संबंध स्थापित कर राज्य को फैलाया। सबसे पहले इसने लिच्छवी गणराज्य के शासक चेतक की पुत्री चेलना के साथ विवाह किया, फिर कौशल राजा प्रसेनजित की बहन महाकौशला के साथ विवाह किया, फिर इसके बाद भद्र देश की राजकुमारी क्षेमा के साथ विवाह किया। इसी तरीके से bimbisaar ने अपने साम्राज्य का विस्तार किया था। bimbisaar ने अंग राज्य को जीतकर अपने साम्राज्य में मिला लिया था। वहां उसने अपने पुत्र अजातशत्रु को उपराजा नियुक्त किया था। bimbisaar महात्मा बुद्ध का मित्र और संरक्षक था। bimbisaar ने महात्मा बुद्ध से मिलने के बाद बौद्ध धर्म ग्रहण किया था। bimbisaar ने करीब बावन वर्षों तक शासन किया था। इतिहास से पता चलता है कि bimbisaar के पुत्र अजातशत्रु ने अपने पिता को बंदी बनाकर कारागार में डाल दिया था। फिर उसके बाद 412 ईसा पूर्व में bimbisaar का निधन हो गया। अब जानते हैं bimbisaar के शासनकाल के समय क्या-क्या इम्पोर्टेंट काम हुए थे। bimbisaar ने अपने बड़े पुत्र दर्शक को उत्तराधिकारी घोषित किया था।
भारतीय इतिहास में bimbisaar प्रथम राजा था जिसने स्थायी सेना रखी थी और bimbisaar ने राजवैद्य जीवक को भगवान बुद्ध की सेवा में नियुक्त किया था। जीवक आम्रपाली और bimbisaar का पुत्र था। आम्रपाली वैशाली की एक नर्तकी थी और महात्मा बुद्ध की उपासक भी थी। इनका पुत्र बड़ा होकर काफ़ी प्रसिद्ध वैद्य बना, जिसने आगे चलकर भगवान बुद्ध की सेवा की थी। और bimbisaar ने अपने शासनकाल के समय में बौद्ध भिक्षुओं को बिना शुल्क के जल यात्रा की अनुमति दे दी थी और बौद्ध धर्म से प्रभावित होकर बेलूवन बगीचा दान में दे दिया था। और कई इतिहासकारों का ऐसा मानना है कि bimbisaar की हत्या महात्मा बुद्ध के विरोधी देवव्रत के उकसाने पर अजातशत्रु ने की थी। bimbisaar के बाद अजातशत्रु मगध के सिंहासन पर बैठा है। इसने 412 से 460 ईसा पूर्व तक शासन किया। अजातशत्रु के बचपन का नाम कुनिक था। अजातशत्रु ने भी अपने साम्राज्य का काफ़ी विस्तार किया था। अजातशत्रु ने अपनी बुद्धि और शक्ति से कई साम्राज्य पर विजय प्राप्त कर अपने साम्राज्य में मिलाया था, जैसे कौशल संघर्ष। इसमें प्रसेनजित ने अपनी पुत्री का विवाह अजातशत्रु से किया और उसे काशी दहेज में दे दिया। दूसरा, वज्जी युद्ध। इसमें अजातशत्रु की विजय हुई, जिससे अजातशत्रु ने लिच्छवी पर विजय प्राप्त किया और उसे अपने साम्राज्य में मिला लिया। मल्ल युद्ध। इसमें अजातशत्रु ने मल्ल संघ पर आक्रमण कर अपने अधिकार में कर लिया और इस प्रकार पूर्वी उत्तर प्रदेश के एक बड़े भूभाग पर मगध साम्राज्य का शासन हो गया। इसी तरह अजातशत्रु ने कई साम्राज्य पर युद्ध कर विजय प्राप्त की। अजातशत्रु ने लगभग 32 वर्षों तक शासन किया था और 460 ईसा पूर्व में उसके पुत्र उदयन ने की हत्या कर दी थी। अजातशत्रु के शासन के समय ही महात्मा बुद्ध को महापरिनिर्वाण, जो चार ईसा पूर्व में, और महावीर को केवल यानी ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। अजातशत्रु ने महात्मा बुद्ध के अवशेषों पर राजगृह में स्तूप का निर्माण करवाया था और चार सौ तिहत्तर ईसा पूर्व में राजगृह की सप्तपर्णी गुफा में प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन किया था। अजातशत्रु के बाद 460 ईसा पूर्व मगध का राजा उदयन बना। उदयन ने अपने पिता अजातशत्रु की हत्या करके शासन किया था। उदयन ने पाटलिपुत्र को बसाया था और अपनी राजधानी राजगृह से दोबारा पाटलिपुत्र स्थापित की। इतिहास से ऐसा पता चलता है कि मगध के विरोधी राज्य अवंती के गुप्तचर द्वारा उदयन की हत्या कर दी गई थी। उदयन के तीन पुत्र थे, अनिरुद्ध, मंडक और नागदशक। उदयन के पुत्रों ने राज किया। अंतिम राजा नागदशक था, जो कमज़ोर था। नागदशक को उसके सेनापति शिशुनाग ने हराकर मगध पर राज किया और शिशुनाग वहाँ का राजा बन गया, जिसके बाद हर्यक वंश का अंत हो गया और शिशुनाग वंश की स्थापना 412 ईस्वी में हुई। तो ये थी मगध महाजनपद से जुड़ी कुछ इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन और हर्यक वंश के बाद हम शिशुनाग वंश को अगले सीरीज में जानेंगे। So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.